कि आपके आप सभी का बहुत स्वाद करता हूं आज के हमारी सेशन में जो है इंजेक्शन अटैक के उपर वास टॉप 10 के उपर इस्क्लूजिव हमारी पूरी एक सरीज चल रही है जिसके अंदर थर्ड वीडियो आज में लेने वाला हूं इंजेक्शन अटैक और आज सारे आउट साथ प्लेट क्लियर हो जाएंगे इंजेक्शन अटैक को लेकि तो गाइज यह जो सेशन होने वाला है काफी स्पेशल क्योंकि इंजेक्शन अटैक जो ना यह काफी फेवरेट सबका फेवरेट होता है यूँकि एक्चल में इसके अंदर हम लोग उस लेवल पर जा अच्छे लेवल पर इसको एक्स्प्लॉइड करा जाबता है क्योंकि यह अगों पता है थर्ड लेवल पर आ रहा है तो पहले पन समझते हैं कि दोनों के बीच में क्या डिफ्रेंस होते हैं कि ना जो पहले वाला वास्ता और अभी 21 में जो वास्त आया दोनों के अंदर कौ फ्राइब बार चैट बॉप्स के अदर क्लाश के अंदर हाजिक लिगा दो फटावर प्रेजेंट सर बोलिगा और फिर हम क्लास को स्टार्ट करते है फ्रोण गाई देखेंगे और फिर अवर सिल मोटिवीटिड ब्हाई आवर सिल मोटिवेटिड के लिए क्या है कि बेजि आपने आपको चेक करोगी कल से मैं आज बैतर हूँ नहीं मेरे चेंजिस हुए और मालो मैंने कुछ सीखा है कल से और आज के अंदर तो मैं मौटिवेटेट रहूँगा चलो बहुत सारे स्टुडेट्स आ गएं सारे वेट कर रहे थे मुझे लग गया था चली ठीक है पहले वाले 27 के वास्ट और 21 के अंदर क्या चेंज़ आएं इस के टेगरी के अंदर ठीक है डिटेल में रहेगी पूरी वीडियो तो कहीं मत जाना इस वीडियो के बाद फिर आपको किसी और वीडियो की इंटरनेट पर जरूरत नहीं पढ़ने वाली है और इसी वीडियो से आपके सब्सक्रेंग को परफेक्ट सिमस्टी कि भाई क्या इसमें चिंज़ कर दिये गए तो अपको मेरे स्क्रीन में मैंने किना OAS 2017 का खोल रखाए चोटा सा एक OAS देर रखा है हमें आपके अरे का चला गया यह रहा ठीक है फाइंट बग बग्राउड मेक यू मोटिवेटेड बेल कल बेख रहा ठीक है अब देखो यहां पर कहते रखा है कि 17 के अंदर जब यह यह वाली जो कटेगरी थी इंजेक्शन जो था ना वो टॉप नंबर वन पे था पर इंजेक्शन को फि पर इसको थर्ड के टेगरी पर डाल दिया उसके बाद इंजेक्शन में जैसे दिखा जाना था कि इसके अंदर एक और जो के टेगरी है वह मर्च करी गई थी पहले इंजेक्शन मतलब एसकुल इंजेक्शन मान लो आप ठीक है ना तो पहले जो था इंजेक्शन फर्स रैंक पे था इसको थर्ड रैंक पे डाल दिया उसके अलावा देखो यहां पर आप में दिखेंगे कि तो क्रॉसर डिस्क्रिप्टिंग जो ना वो भी तरीका इंजेक्शन है मतलब आप भी समझे कि यह ना मैं क्योंगी डेटा को कि बाई इन दोनों केक्टेगेरी को साथ में मर्ज करना पड़े और 20 के अंदर इन्जेक्शन नाम दिया और उसके बाद ठोडा जूम करने को नहीं मिल पाए जाइए ना जीफसा होगे अचेशव ठीकिया अब दिख रहो होगा शाय से और जागुरूची क्या देखत गई कि यहां पर इस है इन्होंने चींजे करें तो अब अब इंजेक्शन के अंदर कोई और सुझता है कि कौन को सी कटेगरी मर्ज करी गई है तो आप बाजकते हैं कि अब injection के अंदर इंजेक्शन के अंदर क्या क्या आता यह दिख लेते हैं अब इंजेक्शन जो होते हैं बहुत सारे टाइप की होते हैं ठीकिन इसमें से कुछ चीजे मैं आज कवर करने वाला हूं और उसे concept कुटे clear कर दूगा मैं और उस concept से फिर आप कोई से भी कि concurrent कर सकते को धिक्कत वाली बात थीक तो इसके लिए मैं अपनी एक लाब स्टाट करना चाहूंगे तो पहले अपने लिए इसको पर डोऊ आपको क्या चाहिए एक तो काली लेनिक्स चाहिए होगा आपको ठीक है राद काली लेनिक्स आ गया हमारा उसके अलावा एक आपको विंडोस के ऊपर आपना नॉर्मल सर्वर डाल दो अच्छा सेशन आने वाला इस लिए नहीं अभी विवान अभी अच्छा कंटेंट लेकर आने माले इसे मिस्टर रोबोट क्या मतलब मैं तो अलगते तरीक सोना चीना हो अब बता दूंगा मैं अभी सारे सारे ना कैसे इसको रिपोट करना यह दिदूंगा मैं लास्ट अभी यह जब सेशन होने वाला होगा ना लास्ट मेरा होगा कमांड इंजेक्शन तो उस टाइम में मुझे एक बार बस कर देना कि यह ना सपनसर वह बताना था आपको की बताऊंगा बैसी के लिए आज में तो एक तो ना प्हलें अपन करेंगे अपन बात करेंगे स्टेमेंगे श्टेमेव बात करेंगे हैं अब ते नों के बारें बात करेंगे और भी तरीकी को होते हैं इंजेक्श्ट काफी सारे टेट के होते हैं ठीक है ना CSRF अटाइक जो आ वह अपन दूसरे चैनल पर लेंगे ठीक है ना चूकि उस चैनल के आपर अभी एक last वल्लेबिटी क्यों कि अपने last open rate कर रही थी काफी सार बच्चों को से benefit मिला और काफी सारे बच्चे बख्स भी ढूण पाए जिसको नहीं पता हमारे दूसरा चैनल तो मैं लिंक डाल रहा हूं तो जाखे के अंदर वह रिसर्च करता है बेस्ट आंदर रिसर्च बीज़ अनए अटाइक्स कितने ही टूव हैं लास्ट यह के साफ से और कुछ यह के साफ से रिसर्च के साफ से यह अपने वास टॉप 10 रिलीस करता है वह यह आज जो बात कर रहा हूं वह वैप लिगेशन पर भी चल सब्सक्राइब तो बिफोर टीचिंग एस्क्वेल इंजेक्शन टीच एस्क्वेल लांगवेज जस्ट बिसिक स्टाइब बता इद्वाँ बता इद्वाँ तो बटा सा रुप जाओ ना था कि आपको तो लोग बिलकुल नए है तो नो को दिक्कत ना है थैंक यू सो मच वसीम आई होब कि ये ना आगे आपको डेफिनेटली इसके अंदर और बेनिफिट मिले हमारी वीडियो से और दिसे फ्री नॉलेज अट भी नॉलेज हम लोग आपको दे रहे हैं यह आप चाड़ लोग तक आगे भी सर्कुलेट करें चाहे तो आप लिंक लिंक शेर करें यहां फिर आप खुद भी पढ़ाएं उनको फ्री ओफ कॉस्ट इस वाट वी एक्चुली रिक्वाइर फाम यॉर साइड एज आज आ गुरू दक्षिना चलो ठीके में काली जो मैंने है स्टाट लेकाली के अंदर बेसिक लिए यह प्रफॉर्म करने वाला हूं प्रैक्टिकल्स में और विंडोस 11 के अंदर मैंने करना जाम सर्वर डाला वाई जिसके अंदर मैंने एक एप्लिकेशन होस्ट कर रखी डीवी डेम वनेबल वैप्ल तो उसी को मैं एक्स्क्लॉइट करके दिखाने वाला हूं आज और पूरा बेसिक में चीट किया है कि हम लोग कॉंसेट समझने वाले सारे कॉस्टन्स जोंगे वह अभी एंड में बात करूंगा मैं है ना एंड में ले लूँगा भी सारे कॉस्टन्स अभी रुख जाओ प्लीज बी बॉक्स के उपर भी जल्दी वीडियो लेकर आएंगे हम लोग ठीक है यह हो गया हमारा और इसे में सरवर जो है मैं स्टार्ट कर लेता हूं इसके अंदर मैं आपके सामने पूरा लैट सेट अप करता ताकि जब भी आप इस चीज़ों प्रफॉर्म करें तो आप भी अपना लैट सेट अप कर लिया करें सरी और कम्पिडर रहें भाई 32 जी भी बिल्कुल मंतन भाई बिल्कुल सभी बोला अपने कि आप भी आ सकते हैं इसको पढ़ाने के लिए आप अच्छा पढ़ाएं और मतलब हम जो आपको दे रहें आप चार लोगों दस लोगों तक और पहुंचाए इस चीज़ को और इसी चीन चलती रहें कि वह लोग वह दस लोग वह चार लोग पांच लोग वह आगे चार पांच लोगो लोग को बताएंगे तो इस तरीके से लेगा यहां पर मैंने यह स्टार्ट कर लिया है कि अब यह स्टार्ट हो गया हमारा चलो ठीक हमारा जैंपर चुका एक बर अपन चेक कर लेते हैं लोकलोस पर डालके अरो जल्मान गान भाई आगा तो नहीं करो गया है आपका सर्वा ठीक है अभी देखो अपन समस्ते हैं 192 अप इस बार आइपेड चेक करते हैं मेरे लोकल होस्ट मशीन का आईपी कॉन्फिक और रे रे क्या हो गया आज नहीं आज अज एंडबॉक्स का मैं यूज नहीं करता है तो दिख रहा होगा आपको यह चल रहा है तो अब मैं इस सिस्टम में एक्सेस करता हूं इसको कि तूटो जिए राट बढ़ेगा आपको अपने इस सिस्टम के अंदर एक दूसरे और अगर आपको यह प्रफॉर्म कर रहा हूं करना ही पड़ेगा आपको अपने सिस्टम के अंदर एक दूसरे और करने वाले ना मैसेच में स्टाप पे आप देख लेना एक बार ठीक है शावाज में देखता हो ना हम जो प्रफॉर्म कर रहे हैं कमांड इंजेक्शन वगरा काफी तर चीज रही तो इसलिए आपको दो 168.220.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139.139 अब दोखो काफी सारे vulnerabilities दे रखी जो हम लोग इसको one by one कुछ अपन प्रफॉर्म करने वाले ठीक है तो एक सेकिंड security में डाउन कर लेता हूं तो अब यह जो जिनको नहीं पता आपको जिनको नहीं पता जादू मैं आपको अगर मानलो आप testing करना चाहरे हो अपना करियर अपना तो उस condition के अदर आप इस टाइप की काफी सारी लाज्ट पर अब लेबल आप उनसे start कर सकते हैं मैं डारेटली आपको रिकमेंट नहीं करूँगा कि आप लाइप पे जाकि अपना सरफोडो और उसका कुछ ना मिले तो फिर पीछा के पुझा तक पुझा सर यार वलनेबिटी कैसे मिले समझ मिले आ बहुत सारे स्टूडेंट्स की यह भी डाउट होते हैं बक्स फाइंड आट करते हैं यह हमें पता किसे चलेगा हमारे सामने चीजे खुली हुए पर हमें पता निकि यह वलनेबिटी है तो ऐसे लोग ऐसे डाउट ने कि हम लोग साइट अपने खोल लिए अब क्या करें वहा होते हैं वेरी गुड़ सायक बहुत चीजी बात है ठीक है अंश बोलता है ऐसा ठीक है यह सर सीम ठीक है काफी सारे स्टूडेंट के डाउट होते हैं कि सामने साइट खुली हुई है पर मुझे पता नहीं बग कैसे होता है इसके उपर मैं एक स्रीज वीडियो लेकर आना है इसके उपर एक वीडियो लेकर आउंगा वह आपके सारे डाउट कर देगा और यह बहुत सिंपल ट्रिक है जो मैंने खुद ने अपनाई थे अपने करियर के अंदर जो कि ऐसा मेरे साथ में बहुत बग मिलना बहुत होता है उसमें अगर वह नहीं मलता ना तो बहुत आपको ठीक है तो अब देखो यहां पर क्या है कि अपना यहां पर पकरते हैं यहां पर SQL injection ठीक है ना यहां पर देखो यूजर इडी माग रहा है ऐसे ही काफी सारे SQL injections आप दिखेंगे कि जो ऑथेंडिकेशन बाइपस रहते हैं अब SQL injection यह बहुत ब्रॉड लेवल पर केटेगरी है ना बहुत सर बच्छों सर बच्छों सर बच्छों सर बच्छों सर बच्छों सर बच्छों स सबके जो क्वेरी फार्वर्ट होते हैं सबके डिफरेंट होते हैं सो अगर आप यह सोचने कि भाई मैंना एक माइस को सीक्किया और मैं दूसरों के ना डिरेटली क्वेरी रन करके डेटाबेस से इंपोमेशन निकालना है इस नाट पॉसिबल पहले हम समझते है थोड़ा स अगर हमें समझना पड़ता है कि इसका concept क्या कहता है अगर हमें concept पता है तो फिर आप पीलोड कुछ भी यूज करो कुछ भी यूज करो ठीक है ना मतलब आप है ना अगर कुछ भी आप यूज़ करोगे न सब चलेगा आपको पर आपको concept पता होना चाहिए यह कैसे implement हो रहा है अगर आपको यह बहुत है कैसे implement हो रहा है तो फिर आप पेलोड अपने साथ से ढून लोगे तूस अपने अपने साथ से निकाल लोगे तो इसलिए अब मैं सब जा रहा हूँ आपको कि यह कैसे वर्क करता है तो दिखेंगा अगर मालो हमारा ब्राउजर है और ब्राउजर के थूरू हम लोग साइट ओपन करते हैं ठीक है ना और वह साइट जो है ना वह किसी ना किसी सर्वर पर वह SI है घो होस्ट होती है अब उस सर्वर के उपर जैसे साइट अन्रहों कर रखिए हो सर्वर किसी नकिसी डेटाबेस तो जुडाव हूथ है जिसे मैं यहाँ बनाते मीद्गा पर एक सामसे है सो यह अपन लसार वर लेते है तर एक यह तर भीःता है अब क्या होता है कि जैसे मानलो कि database के अंदर database में सारा काम जाए ना वो क्या होता है table available form में होता है बहला सारी चीजे store हो रही है न डेटा डेटा बेस में सब चीजे store होती है रहो टेबल और column की format में होता है उसके अंदर सारी चीजे इस type का कुछ बदादारों guys के ना concept समझना बहुत जरूरी है लोग है ना मतलब script keys बन जाते हैं practical देखा payload लगाया और गुज गया और वोला hack हो गया पर actual में वो सब क्या होता है कि script key काम होता है कि भाई एक एक मतलब payload देखा और बिना समझे बनेप्रिटी को और उसने लगा दिया उसके अंदर और attack हो गया और भाई hack हो गया तो उसका मतलब यह नहीं कि आपको आगया आपको आपने सिख पढ़ा और आपने कर दिया उसको आपको समझ में आपाए क्या है यह ठीक है अब देखो यहां पर कहा है जिसके अंदर हमारा कोई नहीं कॉलम होगा और ना कुछ रोज होगी इसके अंदर तो अगर मुझे लगा इससे रिलेवेंट कोई डाउट हो तो चलूंगा आपका ठीक है और इस टॉपिक के बाहर की डाउट होगे तो उसके लिए वीट करना पड़ेगा सेशन खतब होग अब देखो यहां पर का कि नेम और अपने नेम और मॉबाइल नमबर स्टोर कर रखा है अब क्या हुआ जैसे मालों कि आपको एक सर्च बार आ गया वहाँ पर वहाँ जैसे यह ले ले लेते हैं यह यहां पर अपन अब यहां पर एक फीचर है वेबसाइट के अंदर जहां पर आप किसी यूजर का मॉबाइल नमबर डाला और उसके बार में डिटेल जो है ना उसका नाम सरच कर सकते हैं अपर ठीक है ना तो यहां पर एक एक साइट ने दे रखा है कि एंटर यॉर मोबाइल नमबर हीर ठीक है कि यहां पर अपन ने कर दिया तो गाइस जो नोप से ना वो प्लीज आप ना चुटा से बैठके सेशन देखो ठीक है तो अब यहां पर एक एंटर मोबाइल नमबर हीर तो जैसे मानलो की यूजर है यूजर ने अपना मोबाइल डालेगा ठीक है मोबाइल नमबर डाला यह रिक्वेस्ट यहां से कहा जाएगी सीधी सीधे जाएगी वैब सर्वर के पास गई और उसने बोला कि भाई मुझे यह को एक नंबर मैं बोल रहा हूं इसको मुझे डिटेल जाननी आप ठीक है तो लेट सपोस अपनने बोला 123 ठीक है अब यह 123 उठके नहीं चल जाएगा यहां पर ठीक है ना तो क्या होगा कि जब यह वाइट जब यह डारेटली 123 उठके नहीं जाएगा तो बैसी कि लिए क्वेरी बनाएगा यह उतना वाट इस यूर नीम जैसे मानलों मैंने आपसे पूछा मैंने एक क्वेशन दस और दूसरे से पूचा वाइज यूर नीम तो दूसर नहीं ऑला माई नेम एस रायना एजाज ठीक है तीसरे सरे से मैंने पूछा कि वाइज यूर नेम दूसरे तीसरे ने बोला कि ना मैंने इस मन्थन बागरी सग्मार आपको तो इस तरीके से मैं सब को inquiry कर रहा हूं और स तो इंपूट है ना वह अलग-अलग वह पर एक format जो है my name इस सब का common है उसके बाद जो input है ना उस user का वो differ कर रहा है तो ऐसे ही जब भी हम कोई query बनती है तो उसमें यूजर का input डालते हैं और बागी काफी चीज़ बिल्कुल format सेम रहता है जैसे मैंने बोला कि यार मुझे कोई number सर्च करना है तो इसके query बनी हुई आईगी और सीधे जाके database में सर्च करेगी तो यहां पर हर database के अदर बहुत सारे tables होती है और हर table के अंदर हर table का एक नाम हो जैसे मानलो table का नाम होगे हमारा user ठीक है यह क्या है हमारा table name गाइस जिसको SQL नहीं पता तो उसके लिए भी होड़ा से clear हो जाए डाउट ठीक है ना तो हर database का database क्या है हमारा school का कोई database है ठीक है ना यह database होगे हमारा समझना गाइस बहुत इंपोर्टेंट है यह topic और यह concept समझना बहुत जरूरी है एक बार समझने आ जागा ना फिर आपको कहीं जरूरत ही नहीं कुछ समझने की फिर तो directly practical करो या जा जाओ ठीक हो आपका जो database है मतलब हर साइट के अंदर हर सर्वर पे एक database होते है और जिस जो टेबल अलग हो जाएगे से बहुत साइट बना सकता हूं मैं ठीक है और उसमेंसे एक table मेरा user table करके और उस table के अंदर कुछ मेरे information store है जैसे मानलो कि मेरा नाम तपन और साथ में मेरा mobile number 123 ठीक है तो ऐसे इस time की मैंने information store कर रखी है तो अब क्या है कि यहांसे request आई कि मु basically इस table के अंदर है तो मैंना table का नाम define कर दिया user table name हो गया उसका ठीक है ना where mobile equals to जो भी आपने डाला वह वहां पर आ गया ठीक है ना so 123 ठीक है class end होई कि साड़े बारा वजेगे आसपा ठीक है तो ऐसा मैंना कोई यूजर तो हो गया हमारा table का नाम हो गया और where mobile equals to 123 तो वह search करेगा कि आपके database के अंदर database जो भी है आपका उसके अंदर कोई आपकी table है क्या अब इसे रुख जा रुख जा अभी पहले जो concept हो समझ लो उसके अपना आगे देखेंगे ठीक है तो अब देखो यहां पर किया कि जैसे उसने सरच करा तो mobile नंबर आ गया 123 और mobile नंबर 123 सरच करा तो भाई इसको input में अतलब वेब सर्वर ने request करी database सर्वर को कि भाई यह कोई information पूछी गई है जिसका यह query आपकी query बताओ ठीक है ना उसने query से reply करा थैंकी सो मच वेलकम प्रदीव साइवर पंक लेने के लिए आपको आपिस से थैंकी सो मच प्रदीव एक सेकंड लुक जाओ ठीक है अब देखो यहां पर क्यादे रखा है कि यह ना आपने लेड़ाबिया ने response करा वेब सर्वर को और वो सीधे कहां पर आ गया इधर हमारे ब्राउजर के अंदर और हमें जो number सरच करा था उसके नीचे हमें क्या मिल गया हमारा input मिला हमें तप ठीक है तो यह नॉर्मल एक के ना query format हो गया और जहां पर आपन डेटा सिर्फ सेंड कर रहे हैं सेंड करके वहां से information मिल रही अब समझते हैं injection attack क्या हो गया यह तो अपना basic functioning हो गया हमारे application का जहां पर एक user query करता है वेब सर्वर के पास गया वेब सर्वर डेटाबे सर्वर कि इन्जेक्शन के सर्वर इन्जेक्शन लगता है इन्पूट फील्ड से जहां पर डेटा इन्पूट करा जा रहा है वहां पर अगर इनकीस पहली बात तो वैलिडेशन नहीं हो ठीक है वैलिडेशन वैलिडेशन नहीं है ढूंब अगभिए अब देखो यहां पर देया है था अधिक है अब यहां पर दिकार तो हम आपको वैलाड़ेशन नहीं है पहली बाद तो हम आप पे हैं वैलिडेशन मतलब कि जिस टाईब का दीटा एंडर करना चाहिए और भी यहां पर कोई स्पेशल क्रेक्टर नहीं और यूजर अगर वहाँ पर नंबर की जगह कोई स्पेशल क्रेक्टर डाल पा रहा है यहां पर यहां पर पकड़ रहे हैं हाँ बिल्कुल बिल्कुल आप यह जो भी जो मेरे चलो ना इसी तरीके से काम करता है ठीक है अब वो डेटाबेस कुछ भी होता है ऐसा कुछ नहीं कि भाई कोई साब डेटाबेस जो है इसके रिजिशन से अफ्रक्टर नहीं है सारे और मुस्ट ओरेकल डीवी तक जितना भी अब यहां पर इन्पूट जो आप डाल रहे हो ना बाई ऑलड़ी में इसका वीडियो लेकर आचुका प्लेइलिस्ट में जाके चेक कर लेना ठीक है अब यहां पर क्या रखाए कि ना आपके सामने यह नॉर्मल से दिखा दिया मैंने कि ऐसे साइट से इंक्वाइरी होती ह गो कि यहां पर डाला देना ना नंबर डाल ना चुशल और कि यह कुछ भी जो है ना यह कुछ भी जो इना यह है अटाय ठीक है आइस समझेवे बहुत इंपॉटेंट कॉंट बतारों है यह अब इन पर लिख रहे हैं न कि अपन कुछ भी डाल पारा रहा है कि अटाय कर तो हाँ भूए कुछ अब ये कुछ बी चो आप पारे के यहां बेलोड के अदर उसे बोलते हैं पेलोड क्या बोलते इसको अपन नॉर्मन लाइग्मिज के अंदर यह आगया नीचे प्रदीब वह जो बताना रहा है चेक लिस्ट वह हमारे आने वाली है तो एगा कुछ भी हमारा पेलोड यह डिफर करता है अब यह हमारा पेलोड तो जो पेलोड न अब डिपेंड करता है कि आप पेलोड कैसे डालते हैं अगर आप समझे इसको यह बहुत सारे कॉंसट्ट को आपको दो समय में क्लियर कर देगी आपका ठीक है ना जो जवा कि विक्सक्राइब जो कि डामेरा को क्या था जावास्क्रिप्ट था अगर इनकीस आपका ठीक है अब अगर मालो जैसे जावास्क्रिट पाप में डाला तो वह बन गया crossword scripting अगर in case आप डालते हो stml code तो वह बन गया stml injection ठीक है अगर आप यहां पर sql query डालते हो तो it become sql injection ठीक है समझ मैं रहा आपको कमज रहे हो न हाँ तो नीचे आ जाएं हाँ इधर तो रख लेते हैं ठीक है अरे रे क्या हो गया ठीक है इसके इंजेक्शन हो गया अगर माल लो लेट सब्सक्राइब यहां पर डाला अपने ओस कमांड इंजेक्शन ठीक है तो यह यह इंजेक्शन और कुछ नहीं है लोग जो बदेशी इतना बड़ा बड़ा वीडियो बना देते हैं यह वह होता है होता है सिंपल सा इंजेक्शन ही यह जो नहीं बहुत लेमन लैंगवेज में आपको बहुत आराम तरीके समझा दिया कि वह होता है ठीक है ना जहां पर यहां पर कुछ भी डलता है ना जिसे लोग नॉर्मल्लोग बोलते कुछ भी और हम लोग बोलते रहे बाइने मुझे दाल रहे हो उसे साब से आपका इंजेक्शन क्यलाता है अब जहाँ पर समझाया यह पिल्कुल क्लियर है या नहीं कोई डाउट है तो आप केट बॉक्स में डाल कोई भी डाउट है आपको उसके प्रेटिकल करने पर जाओंगा सारी चीजी एक स्प्रिंग करूंगा वन्मां महनत करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी इसकल मैप यूज करते हैं किसी वेफसाइट पर तो वेफसाइट का ओनर हमारी लोकेशन हाँ पर कर सकता है कोई दिक्कत नहीं कर सकता है वह हमारा एनिटिंग बाई एनिवे वी केंट टेक एडवांटेज ऑफ वलनेबिलिटी वी बिकल्ट बात करेंट के अंदर अदर हम लोगत चैसर परसे का हो जाएगा sıब entsprech नहीं को अब बात करते हैं कि तबत नसर यह तो सब्देत हैं सुच झतर हो गया मैं कोटेर रोगिया आप पेलोड के अंदर कुछ भी इंसरेट कर रहे हैं dangerous malicious data इसको कुछ भी बूल सकते हैं बहुत सार अलगना नाम है ना जैसे मान लो कि हमारा यह शावाज भाई के ना जो वह हैं जो उनसे वह करती हैं वह शावाज भाई को क्या बूलती है अलगले नाम से शाबू बूलती होंगी ठीचर बूलती होंगी जानू बूलती होंगी शोना बूलती होंगी धए लिस्ट आफ नहीं है ऐसे ही हमारे यहां पर जिसे आगा पेलोड डालेंगे उस बड़ तो असका नाम चीज पो लगा अब ठीक है पड़ावड आते हैं प्रैक्टिकल की उपर तब अंदर प्रैक् मेरी सीड राई जो ना भैंकर तरीके तरह भरी हुई है भाई आद डीर जी भी खा लिए भाई चाह क्या रहा है एक सिंग रुख चाहो क्या डाउनलोड डाउनलोड करा था मैंने कल कुछ एक ISO ISO कर ली थी मैंने चलो खोई ना कुछ भीनियो भी सिर्ट अब चलो ठीक है आजा ओप इंग बार अपन चेक कर लेते हैं कि ना क्या क्या इश्यू आ रहा है इसके अंदर एडिक्टर मेरा विंडोस 11 जना बंद हो गया वह पूरी मेरी ना पूरी भरी पड़िये एक जीवी बचा हुआ है यार शरम करो शरम अलब 250 जीवी एसस्टी वन टीवी एस्टी तब भी आपकी स्टोरेज एक जीवी आकर इंद हाउस एन एक्समाक्स करें करते हैं इसका स्टार्ट करके ट्राइट एक्स्ट्लीन इट करें करेंगे जल्दी करेंगे अब देखो यह यहां पर क्या है कि जैसी के लिए एसके लिए इसके लिए आपने बहुत जगा देखा होगा ठीक है ना कुछ मैं डेमी सेट पर दिखा तो आपको यही चीज आपके आपके आपको यहां पर क्या है कि जिसी तिरा होगा आपको यहां पर साइट है ठीक है ऑस तैंकि सो मजब बताने के लिए भूल हुआ था इतनी फाहिस होती है या कुछ नहीं हुआ मरजा डूप के लाइसेशन में डिस्क्लीन अब करना बैठ रहा है भाई देखो सरी चल रही है अपनी है कि डिस्क्लीन अब करके टैंप्रेरी फाहला डाटा के इतनी अपना चल प्थाड़ दाड़ देखो इतनी आम आचल अच्छव दद एटम गया चल खाड़ चाड़ रही है चलो ठीक अब दिले दिलोसी जान आगी होगी मेरे सिस्टम के अंदर चलो विंडोस चालू तो हो गया कि अटेंशन मतलो पहले ही से तुम्हेना पुलिस पकड़ेगी तुम्हें ऐसा कुछ भी नहीं होता ठीक एक बाद चेक कर लेते हैं अपन सिस्टम एक बाद स्टाट हो जाए एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट हाँ चलो भी चालू हो गया नो जाम पॉन कर लेते पटाफ़ट एक बार पर टेस्टिंग के दौरान आपको सारे टाइप नहीं अपनाने ठीक है कि बता रहूं में आपको क्या चीज़े आपको कर नहीं है स्कुल इंजेक्शन के लिए ना अगर आप ट्री बनाने बैड़ और आप डेटावेस का इनुमेरिशन करने बैड़ गया तो बहुत सारा टाइम लग जाता है और इतना टाइम मिलता है अगर आप इना फ्रीलांस कर रहा है कि अप इना किसी साइट में बगंटिंग कर रहें तो उसमें तो आपको बखे टाइम अला आप 10-15 महीं भी लगाओगे ना कोई नी बूलने वाला कोड तो कि इस आन ओपन प्लाटफर्म, anybody can do it and कोई time limitation नी बट इसका नाम और टेबल नीम निकालने बहुत टाइम लग जाता अगर आप तो बैटर यह रहता है कि आप जो पहले find out कर लो कि SQL की इसमें vulnerability है, try to use it some automated tools जिसकी help से आप यहाला काम कर सको, ठीक है SQL injection सबसे बड़ी टाइप की vulnerability होती है, सरी यह क्या वैसर टेस्टिंग के लिए यह है, ठीक है SQL injection जो ना यह बहुत है यूज लेवल पर vulnerability होती है, क्योंकि basically इससे database पर निकल जाता है, एक site में database सबसे important होता है, अगर आप निकाल लेंगे तो आप कुछ नहीं बचा, ठीक है ना, तो इसके अंदर जो एक जो category होती है, वो क्या होता है आपका authentication bypass करने का, जहां पर one equals to one वाली है, बहुत सारे लोगों नो यूज कर रहा होगा, और इसका सब्सक्रा मतलब समस्ते के बार यह one equal to one जो है, यह कैसे impact करती है, अगर मैं दिखाओं आपको, तो notepad open कर लेता हूं, बता रहा हूं, बता रहा हूं, अभी कहा लगाना है मैं बताऊंगा मैं आपको, ठीक है न, दो मिट्रों जाओ, जैसे यह वाला जो होता है, पेलोड one apostrophe, और one apostrophe, one apostrophe one, sorry, ठीक है न, तो अभी यह जो है न, basically, यह एक पेलोड होता है, इसके अंदर हम लोग क्या एक statement को, दिखाता हूं, इसका statement को जिस तरीके होता है, यह से username equals to, और फिर आपका यहाँ पे input डलता है, and, password equals to, यह रहता है, ठीक है, अरे यार मेरा नीट्रों मोड ओन हो गया, गर्यों बात हो रही है, यार वाक्ये में, cooling mode on किल लेता हूं, अब भावेगा मेरा यह, maximum गडालता हूं, बहुत जाब आवाज आ रही होगा, अगर आरी तो जादेना मुझे, ठीक है न, तो अब देखो, यहाँ पे, ठीक है आपको, तो username equals to, और जो भी आप डाल रहे हो, ठीक है न, तो इस type की condition होती है, जब आप इस type को यह न, login page use कर रहे हो, तो यहाँ पे बोला का जा रहा है, कि जो भी आप डाल रहे हो, यूजर नेम के अंदर अबिशेगा कि भाई, username equals to admin है, और, and password equals to admin है या नहीं, अगर यह दोनों, अब देखो, यहाँ पे, एक important बात यह, कि यहाँ पर अपनने end statement का use करा गया है, ठीक है न, तो end statement अगर अपन यूज़ कर रहे हो, तो basically end का मतलब क्या होता, अगर मैं आपको यह बोलू कि यहाँ, अबिशेग भाई, कि ऐसा गरो कि आप एना, आप मुझे pen and paper, दोनों चीज़ लाके दो, तो basically आप क्या करोगे, मुझे pen भी लाके दोगे, और आप एना paper भी लाके दोगे, पर अगर मैं यह बोलू कि pen और pencil में से कुछ भी लाके दो, तो basically और का मतलब क्या हो गया, I have a laptop guys, तो अब मैंने और का मतलब क्या हो गया, कि either this condition is true, और either this condition is true, तो आपने देखा हो कि username password, जब भी generally कोई site पूछती है, तो उसमें username भी सही होना चाहिए, और password भी सही होना चाहिए, तो मतलब कि वो क्या use कर रहा है, यह, and operator यूज़ कर रहा है, इसे operator बोलते हैं, ठीक है, तो end operator यूज़ कर रहा है, क्योंकि वहाँ पे username भी मांग रहा है, अगर आप यहाँ पे secret username डाल दोगे, तब भी वो login नी करने देखा है, क्योंकि उस condition आप पासवट भी डालतू है, जब आप दोनों condition true करोगे, तब ही जाके वो आगे बढ़ने देखा, अब hacker को पाश चलिगा यह वाली चीज, hacker दिमाह लगा रहा है, कि भाई यह चल क्या रहा है, मतलब यह तो महाल कर देखा है, लोगों ने बिल्कुल तकड़ा तरीके से, यूजर ने भी चलीगी क्या, कुछ हमारी भी चलाओ भाई, ऐसे ऐसे काम ना चलने वाला, ठीक है न, तो अब क्या है कि भा तुम्हें अच्छी ते नजर आ जागा, अब देखो, यह एंड जोए न, इसको बढ़ा कर देता हूं, मैं, ओहो भाई, तो सोला कर रहा है क्या भाई, और क्या हो गया, एक दम से, हाँ, ठीक है भाई, बढ़ा कर लेते हैं, इसको रोड़ सा और, ठीक है न, जनता को नजर अच्छा लगता है, यह सब एकार चीजे है, तो अगर आपने, बिल्कुल, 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 थैंक्स, प्रकर बताने के लिए, एंड जो है, वो चोईस नहीं होती है, और और जो न, वो चोईस होती है, ठीक है, अगर मान लोग कहीं लगता है आपको कि तबंसर यूजर नेम जो माग रहा हो वो यूजर नेम आपका एड्मिन होना चाहिए, और पासवर्ड जो है, वो आपका एड्मिन होना चाहिए, तो अब एंड है तो बाई दोनों के दोनों true होना चाहिए, दरवाईस वो allow ही नहीं करेगा आपको, तो एक condition है planगी, अपनेight अब स्टेटमेंट must be true ठीक है और यहाँ हम क्या यूज़ करें end operator ठीक है end operator ना मरी बारा बजा दी अब hacker समझा कि end operator अब यूज़ करें तो इससे बढ़िया आपन क्या यूज़ करें और operator तो जहां पर उसको input डालना था ना यह input वाले एरिया है जिसको तो मैं underline कर देता हूं ठीक है तो यह जो है यह दिख रहा होगा आपको admin admin तो यह जहां पर underline कर रखा है वो है आपका कौन सा वाला एरिया input वाला एरिया तो अब attacker ने बोला कि भाई मेरे बस की बात जो है न वह इसको इसको कंट्रोल करना नहीं है इसको कंट्रोल करना मेरे बस की बात ना है ठीक है इसको मैं अलग कलर से डालता हूं ग्रीन कलर से ना मेरा ना मेरो कंट्रोल करना इसके बस की बात है यह भी मेरे बस की बात नहीं है ठीक है और ना मुझे पीछे वाले की पीछे वाला मुझे चेंज करना यह मेरे बस की बात है तो मेरे बस की बात जो इन्पुट वाला यह है एडमिन इन्पुट में डाल रहा हूं और यह जो है बीच वाला यह मेरे डाल रहा हूं तो अब लगाया उसने लगाया तो बोल रहा है कि दोनों कंडिशन त्रू होना चाहिए तो सर ऐसा करते हैं इससे वड़िया कि यह तो गया तेल लेने के लिए अब देखो आप देखोगे न तो पेलोड के अंदर वन के बाद अपोस्ट्रोफी डलता है वन से पहले अपोस्ट्रोफी डलता है यह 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 स्टेट्मेंट लेकर आया है कि समझो यहां से बिल्कुल बहुत समझ में आ जागा तुम्हें बहुत अच्छे तरीके से कि यहां से हम डारेट्ली क्यों एस्कुल लग जाता है और यह समझ लिया आज ग्यान समझ लिया आपने से इतारों में सब बन जाओगे हैकर कोई दिक्कत वाली बात नहीं कॉमर्स से हो बीए से हो सब बन जाओगे हैकर क्योंकि मैं खुद मक्यानिकल इंजिनियर हूं भाई टेंचर को ले रहा है तो सब बन जाएंगे हैकर ठीक है अब देखो अटैकर ने लगाया क्या यह वाला वन पोस्ट्रॉफी के अंदर सिंगल पोस्ट्रॉफी के अंदर आया तो देटाविट सब्सक्राइब ना भाई उसने रीड कर आप है और लगा दिया भाई ने तो मतलब और मतलब की आड़र ये कंडिशन टु हो तो यूजर नेम को भी उन मिलेगा यह भंता कुछ मिलेगा य तो भाई 1 equal to 1 तो जब 1 equal to 1 हुआ तो उसने बोला कि भाई 1 equal to 1 तो होता है तो इस ट्रू स्टेटमेंट और हमारे लॉग इन पर क्या चाहिए में ट्रू स्टेटमेंट 01 पर सारा काम करता है अगर स्टेटमेंट ट्रू हो ट्रू मतलब कि जब अगर यूजर नेम पर पासवर्ड मैच करता है तो यह स्टेटमेंट ट्रू हो गया तो वह अकाउंट उपन कर देगा और अगर यूजर नेम पर दोनों में से कोई भी एक रॉंग है या दोनों रॉंग है तो यहां पर हमारे पास दो कंडिशन हो ठीशन होती है यूजर नेम एंड पासवड ट्रू इसने मश्यान ऑर पासवर्ड भीटू कर राजच के अंदर ठ्लreck है यह ट्रूब पासवर्ड भी ट्रू एक कंडिशन दहीं होगे है यह है मैं एक कंडिशन होगी की यूजर नेम आपका true हो गया and password false हो गया सज मारा आपको ठीक है उसके बाद फिर क्या है username आपका हो गया false अरे false एरे भाई ठीक है and और फिर password हो गया आपका true नहीं प्रकर बता दूँ मैं आपको कि वहां पे मुझे double हाइफन यूज़ करने की जरूरत नहीं है comment के लिए ठीक है न मैं इतना लालोगा तब भी मेरा कांच ले जाए कि जब आप इस query को run करोगे न डेटाबेस में directly तो वह सिर्फ इतना ही लेगा और उसके बाद आला statement पढ़ने भी नहीं जाएगा ठीक है न तो अब सब्सक्राइब आगे आपको इसका माल होता है कि यह पीछे का वालब यह आपन ने अपोस्ट्रॉफी लगा के अपन लगा कि इसके इसके बाद जो भी वाल मैंने डाला यहां पर है कि एडमिन और देखता हूं यहां पर है आप अब क्या होदा है कि पहुस्तार अकर बोलते आपको आपको पेस्ट कर देना इस पेलोड को यूजर निम्मर पासवर्ड में और आपकर लोगे हैं अब गधे कहीं कि पहले यह तो बदा यूजर नीम में वलनेब्रिटी कि पास्वर्ड में वलनेब्रिटी समझो इस चीज़ को बहुत इंपॉर्टन चीज़ है यह लोग क्या बोलेंगे आपको सीधे जाओ यूजर नीम पास्वर्ड में पेलोड एंटर कर दो जाए तो उसको यह बताना परता है जो हम टेस्ट ठीक है यह मेरा पेलोड हो गया तो यह कुछ भी तपन डाल दो आप यहाँ पर ठीक है अब क्या है अभिशेक एंड के बादवाला स्टेटमेंट क्यों इसलिए नहीं चले है क्योंकि पहले बाद तो दो क्वेरी रन कर रही है न तो जब एक एक क्वेरी के अंदर पहला वाला स्टेटमेंट फॉल्स हो गया तो सेक्टन वाला ट्रू होते ही वह उसको रन कर देगा पीछे न आपको पहड़ी वाली क्वेरी रण करें पीछे वाला जो एंड के बाद वाला कुछ भी रण नी करने वाला यहां पर डाला यह पे लोड जो है अपने डाल दिया जो कहता है कि यूजरनेम में कुछ भी हो ठीक है ना पास्वर्ड के अंदर 1 तो हो गया पास्वर्ड और उसक पास्वर्ड डालता हूं मैं कुछ भी अब ट्राइ करते हैं एक बार अब भी रण नी करा तो अब क्या है बेसिकली अब मैंने इसका दोनों में डाला ठीक है देन वी विल ट्राइ और अब मैं अंटर कर गया तो अब इसका मतलब क्या है कि पहले आपने यूजरनेमें में सब्सक्राइफित में ड्राइब कि और यंजर मड़ने। in url admin login .aspx ठीक है अपने कोई भी साइट निकाल लेते हैं यहां से यह निकाल लेते हैं ठीक है अब इसके में डालता हूं यूजर नेम के अंदर यह पासवर रखता हूं ब्लैंक चेक करते हैं फेल्ड दे दिया कोई दिक्कत वाली बात नहीं है नीच चले में डालते हैं उप फोल गया दिखंड अपको यह यह जो डेटाबेस कोल दिया मैंने क्यों चोटी इसके यूज़र नेम में इस्जु था आपको में डाला मैंने कुछ भी पासवर डाल दिया लॉग इन खरता हूं मैं तो यह खुल गया आपका तो बिसकली इसका मतलब क्या हुआ कि आपके प इस तरीके से आप जो है ना बग्स चेक कर सकते हैं और आपको चेक करना पड़ता है कि भाई कहां पर बगए मतलब इंटरी हो रही है न डेटा की वहां पर आपको यह चीज मिल जाएगी ठीक है सब्सक्राइब कर रहा है कि यहां पर दिक्कत क्या आ रही है कि जब भी मैं कोई क्वेरी रन कर रहा हूं डारेटली वह अब एक्सेट कर रहा है और इस पर डेटा इस सरुपर वहिज रहा है तो मतलब यह वैसा है कि जब एक छोटे बच्चो को आपने यह बोला है कि भाई एसा चोटे बच्चो को आपने यह नी शिखाया कि घर में कितना कैश पड़ावा बाहर बताना नहीं ठीक है न उससे कि बच्चा बटा बटा घर में कितना कैसे पापा ने कल पांच लाक रुपे रखे अब चोरी चोटा बच्चा जो है न वह बताना पड़ता उसको ऐसे ही वेबसाइट का इन्पूट फ्यूड है न उसको बताना पड़ेगा कि भाई आपको वेलिडेट करना है और इसको बताना पड़ेगा परेंट्स को कि बेटा आपको यह इन्फोर्मेशन बाहर नहीं देनी है ठीक है ना तो वही चीज है यह जो एकस्ट की वलनेप्रिटी होती है ना कि डेटा बेस की वलनेप्रिटी होती है ठीक है अबना बहुत साथ लोग वोज़ें कि डेटाबेस की वलनेप्रिटी है ठीक है ठीक है सज में आओ गया थैंक्यू बूम बॉइं पूरे एक्ष्प्रेंड करने के लिए कुश्टन्स को ठीक है सब्सक्राइब आगे तो इस तरीके से आपका यह प्रॉपर तरीके से अब इसमें क्या है कि आप क्वेरी वगरा रण करते तो वहाँ पर आपको कि इसको रण करते हैं अपने एक बार कि ठीक है कि अच्छकर देंग बार कि अच्छक पर लेंगे बिल्कुल जुस्टे पर इस पर कॉश्टन लेंगा अब टेशन बत्ला कि भाई कर दो सकते हैं पर सोड़ा सा रिस्क आपके पास ही रहेगा एंसी के अंदर अच्छक पर दो यहां पर देखते हैं यहां पर यहां पर पर यूजर निकाल दिये तो ऐसे टू स्टेट्मेंट का यूजर के आप साइट से काफी सारी वैल्यूबल इंफोमेशन निकाल सकते हैं तो यह अब इसके अंदर बात करने कि भाई यह तो हो गया अब एस्टीमिल इंजेक्शन क्या होता है यह भी छोटा भाई है इसका अब जैसे मानलो दिखाता हूँ मैं आपको एक बार का चला गया रहे लग आफ अब देखो यह अपने इंपुट डाला तपन और वही मुझे के अधर मिल गया अब देखो यहां पर एक प्रड़ा से एक्जामपल लेता ताकि आपको और डिटेल में क्लियर हो जाए यह चीज के वार में कैसे यह प्रफॉर्म करता है अब लेट सब्सक्राइब करता है अब यह एक यहां पर दो लोग है ठीक है ना थोड़ा समयने कुजिश करना भावना है समझना और यह अरे टांका चली ठीक है ना यह गादमी है मजागमद मराना मेरी ड्रॉइंग का यह कस्टमर है और यह वेटर है ठीक है कि क्या है कि अस्ट कास्टमर अरे विटर इस पर इस पर इस ती ना विटर इस पर इस पर इस तीना विटर थेंक्यू सुमच जीद भाई इसको तीन टांगे क्यों बना दी अरे तीन टांगे एक बेसी के स्टैंड भी तो होना चाहिए ना भाई अला टिया कैसे भाई वरना ठीक है ना वेटर की स्पहलें यह दिना फट चैट बॉक्स में लाल देना भाई कॉलकटा से संबिचा बहुत बढ़ी आर कस्टमर सूखा सूखा हो गया हाँ वाई सूखा सूखा यह मारा ठीक है ना तो अब क्या है कि यह यह काउंटर बें गया यह काउंटर इसका ठीक है ना यह वाला एरिया जो है वो डिलिवरी एरिया है आपका का चला गया अब जहां से सारे सारे चीज़े जो है न वो प्रिपार होती है आपकी और यहां बे भी एक क्या है अब देखो यह नहीं अब देखो यहां यहां पर इसमें एक आडर प्लेज करा कि मुझे कि इसने इसका और प्लेस करा कि मुझे तीन वो चाहिए क्या नाम है चाय टी भाई आपका नाम आया होगा अगर आपने स्क्राइब करा होगा तो ठीक है ना तो इसने बुला कि भाई मुझे और करा 3T ठीक है ना यह ओडर है इसका भाई तीन टी लेकर आंग वेडर ने क्या बूला अंदर गया और भाई सुन डिलीरी वाले को बूला सुन सुन कस्टमर आया है तीन तीन चाय मंगा रहा है और कट देना बिल्कुल मलाई मारके इसने आगे यह चीज़ पास कर दी ठीक है और यह यह तीन टीस ने आगे पास कर दिलिवरी एरिया के पास दिलिवरी एरिया ने तीन प्रिपार करा उसके बाद बीच में अगरा एक और बंदा आ गया चुपके बठाओ था यह हमारी तरह चोड़ है जो नस फ्री शादिव में लिदा खाना खाने के लिए ऐसे रही है यह ठिक है यह पन अ कि आख था लुण्य हम जो मच रोईध है ठीक है यह अबना चोर ही है हे पाकर है ह प्फ लाळा करते ह्सकाम है अब क्या है ईलिवरी एरिया से एक प्लेय टाई भार आई बार कि डिलिवरी एरिया से प्लेय टारी ठीक है डिलिवरी इसा प्लेट आई प्लेट च्टड़ा बनाज़ता हूं में अच्छी लगीए आपको हड़ी सी प्लेट यह प्लेट है आपकी और इसके अंदर थोड़ा से बनाज़ता हूं में आपको ग्लास रखे वे हैं एक ठीक है दो अडियो तेन अब क्या है है कर दिया है कह एक लास ऑre डाल दिया इसके अंदर एक्स्टा कपर इसने एस भाई है ने रख दिया अपना अब अभी जब डिलेवरी वाले के यह पूरे चार के चार ग्लास जो ना यह आगे सर्व कर दी है ठीक है ना इसने आगे देखा नहीं कि भाई यह चार ग्लास कहां से है जब तीन का पुझाता इतना दिमा लगाता नहीं कि सवाज में आ रहा है अब समझते हैं कस्टमर ने तीन के लिए रिक्वेस्ट कर रहा था वेटर के बाद सीधे कहां पौचा यह डिलेवरी एरिया में डिलेवरी एरिया से जब रिटर्न में आ रहा था यह वहाँ पे एक इंफोमेशन आड कर दी गई है ठीक है ना महां पे यह हमारा यूजर जो रिक्वेस्ट कर रहा किसी भी चीज के लिए कस्टमर जो है ना हमारा इंटरेटर विक्टिम बोल लो आप इसको यह यूजर बोलो जो भी आपके मर्जी भाई है कि और रहना कोटिन डाट दोनों साथ में कभी नहीं होता है यह ब्राउजर आपको यह चूज करना पड़ेगा ठीक है ना यह ब्राउजर हो गया आपका इसलिए नहीं आया भाई यह ब्राउजर हो गया और यह जो है ना यह क्या हो गया हमारा सर्वर डेलिवरी एरिया जो है अमारे सर्वर अब देखो समझते इसको अब क्या है और यहां जो हैकर बठाना यह कर रहा है आपका स्टेमल कोड इंसर्ट स्टेमल कोड ठीक है तो अब इसने क्या करा कि जहाँ पِर हमें इंपूट डालना चैजी था घर रहा है वहाँ पे एक स्टेमल कोड डाल दिया तो जिसमें मानलो कि दिखा रहा हूं मैं आपको कहां चला गया हमारा यह यहां पर जहां पर मुझे इंपुट तपन डालना चाहिए था उसने हां कर दिया हर चीज के लिए वहां पर तो यहां पर अपने अगर दिया होता है साइज बढ़ाने के लिए होता है ठीक है ना डेसी पता होना चाहिए आपको एक्सपर्ड बनने की जरूरत नहीं है आपको इसके अंदर यहां पर है मैल्विल नॉबिल आये हमारे साथ में जो इननों नो ना कि सब्सक्राइब कर आए ठीक है ना तो अपने है यह वेसिकली फोन के लिए ताकि आप जो साइज हो बढ़ा सको ऊसका ठीक है तो अब क्या करणा अपने अब क्या करा मैं आपने यहां पे इंपूट के अंदर अब देखो यहां पर हो गया कॉपी कर लेता हूं अब यह मैं सर्वर भेज रहा हूं सर्वर जब इस चीज़ को रिफ्लेक्ट करेगा तो सर्वर से अब जब अपने सर्वर भेजने के बात जब हमारे ब्राउजर में आ तो हमारा ब्राउजर जो है जो ना तीन भेजा था ना वह गया था और वह चौथा डाला ना वह एक्स्ट्रा पेलो डाल दिया तो जिसमें क्या है कि जब वह इसको रीड करेगा तो तपन दिखाएगा पर वह एच्वन टैग जो एडिन टैग जिसे बोलते अपन ठीक है न तो वह उसको उस फॉर्मेट म में ब्राउजर को को दिखा सकता है वह पर जब मैं क्लिक करता हूं दिख रहा होगा अब जो तपन ना वो किस फॉर्मेट में आ रहा है आपका यहां पर आसपास में एच्वन टैग होने की वएसे हडिन टैग होने की वएसे उसकी साइज बढ़ गई है ठीक है ना अरे इस बदा होता है और अगर आफ इन्सपराटीर में लमीन करके रहोगा इसको यहां पे तो आपको नजर आ आएगा कि बिल्कुल इसके आसपास में होता यह देखो दिखाता हूं में आप दिख रहा है थोड़ा सा साइड में करता है इसको दिखावा इसकी वज़े से इसका जो प्रेजेंटेशन है ना वह एच वन ऐसा हो गया ठीक है तो इस तरीके से अपन कोड को अपन जब इंसर्ट करते हैं किसी भी इंपूट फील्ड में और जब रिफ्लेक्ट बैक होगी अगर ब्राउजर के अंदर वह एस्टेमल फॉर्मेट में ही नजर आता है तो इसे होते हैं स्टेमल इंजेक्शन की तरह ही होता है यहां पर यहां पर हमें डेटाबेस से जरूत नहीं हम लोग अगर रिफ्लेक्ट होकी आ रहा है विशे अब इसके लिए अपने सर्च करने इसको और अपने एस्टेमल पेलूट डाला है तो यह स्टेमल इंजेक्शन केलाएगा सिंपल सी बात है अगर यहीं अपने एस्कुएल क्यूरी डाली होती ही तो यह तो अब यह स्टेमल अभी क्या रिफ्लेक्टेट है यह जैसे में पेज को रिफ्रेश मारूंगा वापिस से पेज पर आऊंगा सर्च कर कुछ भी डालूंगा मैं मैंने जाला एस दी अब कुछ नजर नहीं आर तो यह रिफ्लेक्टेट था अगर यह कमेंट देखा होगा आप अब कमेंट इस्टोर हो जाता आपके कहां पर पेज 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 पेस टोर हो गया वह तो इट मीन्स की वह पेज पर हमेशा रहेगा तो अगर मान लो आपने को यह स्या उन्हों बहुत खतरनाक सा से एस्टेमल कोड लिया एस्टेमल कोड टुट डिफेस वेबसाइड ठीके न आपने से नेट पर सरच करा बहुत सारे कोड मिल जाएंगे आपको सिंपल डिफेस पेज निकाल ले दें सोड़ा से डिफेस पेज दो तीन पर दिखाता हूं मैं आपको करके अब जैसे मान लोगी क्या दे रखा इसमें यह एस्टेमल कोड होगी हमारा ठीक है ना इसको में डालता हूं और यहां पर इसको इसको पूरे सर्च बार में डालता है पने इसको ठीक है ना गो पर क्लिक करता हूं अब भाई रुक जाओ कुछ नहीं आया इसके अंदर रन नहीं कर पाया दो मिन रुक जाओ अच्छा यहां पर इसनों सोर्स वगरा ले रखा इस लिए करें। इसको मैं रेते हैं यह वाला सफ्राइब है यहां पर कई भार का कोोई रखरेंस नहीं देर'. यह यहां पर तोड़ होता अगर मालो कमेंट फॉम्मेंट में डालता तो उस कंडिशन ने पर्मानेंट हो जाता और फिर यह पूरी साइट आपके इसी नदर आती ब्लैक हो जाती और वहां पर लिखा था इसे बोलते हैं इसे साइट को डिफेस करना हो गया तो यह दो बाइव मेरी हिच 29 थीका ना और पेज रेंडर होने के बीच में अपना इंजेक्शन कहां एड करेंगे सर्वर का सर्वर से रेस्पॉंस आना और पीज रेंडर होने बाइव यह जो है ना यह बेसिकलिग कोड अपन को जब अपन परामेटर को रिकोर्वेस्ट कर है सरवर तक उसके बीच में आपको इंजेट करना पड़ता है सरवर रेस्पॉंस के अंदर आप डालोगे तो कोई मतलब नहीं है ठीक है ना वैसे अपन चाहो तो रेस्पॉंस के अंदर भी अपन इन्पूट जहां पर डाल रहा है तो रिफ्लिस रखें आ जाएगा वहां प है इसलिए इन सब को एक ही कटेगरी में कलब कर दिया गया है ठीक है ना जिस टाइप का कोड रन कर रहा है अब बता दो मैं आपको बहुत इंपॉर्टन बात है जहां पर आपको प्लेश्मेंट अच्छे है उनके बस पर नॉलेच थोड़ा सा दिक्कत रहता है क्योंकि वह है ठीक है ना तो पर थोड़ा साथ देखना पड़ेगा आपको क्योंकि पढ़ाई सभी होनी चाहिए और कुछ नहीं है कि मेरे टूंडी ना ये टूंडी ना है ठीक है तो वह दिक्कत हो सकती थी ठीक है इस काल्ड एस्टीमल इंजेक्शन सभी में आपको सेंपल तोर पर दिखा रहा हूं बस अब यह आपका माइंड है कितना कौन सा पीरोड आप लगा रहे हो पर नॉर्मल डाल दो तब भी चल जाएगा अगर मैं यहां पर जावा स्क्रिप्ट डाल दूँ और उसके आज में गोपे क्लिक करूँ तो सर्वर से घूम के जब यह आएगा और यह ऐसा स्क्रिप्ट जब मेरे ब्राउजर में रन कर जाएगा तो उस कंडिशन के अंदर यह क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग अटाक ह हो गया सविवा जब मैंने सब्सक्रिप्ट में रहा है तो यह एसक्रिप्टिंग हो गया पर ध्यान दे सब के सब नगाए नगा जहां पर आप इनपूट डाल सकते हैं वहीं पर लग रहा है हाँ बिलकुल पिल्कूल एक एक फ्रेम बन जाएगा यहां पर यूपी से जो लोग है उनको विश्व वेरी हैपी छट हम लोगी छट पूजा होती है बिहार के अंदर तो हमारा अभी वह चालू है तो आज कल और परसो परसो सुबह तक रहेगा हूँ तो इस चक्कर में किसी के रिप्लाय नहीं दे पा रहा हूं होड़ा काम में बिजी हो ठीक है ना जैसी में फ्री होंगा उससे तो मैं डेफिनेटली कर दूँगा मैं टाइम मिलते ही मैं रिप्लाय कर दूँगा ठीक है ना सज में आगे आपको अभी है तो इस तरीके से बीसिकली अपना यह अपना काम उर सकते हैं ठीक है ना तो यह स्टीमिल हो गया आपकी विंडो सिस्टम पर है ठीक है ना मैं यूज कर रहा हूँ अभी काले लिनुक्स भाई दोनों दोनों भी बैस दोनों चलानी पड़ती है आपका दस साल बात तो हो सरा आब तो दस साल बढ़ा होंगा ठीक है अब देखो यहाँ पर किया है कि अब यहाँ पर आते हमने कौं सा उ灣ा कमाण इंजिक्शन आपको यहाँ पर कटेगरी दे रखी है कमाण इंजेक्शन में क्या देख्वा पहले अर्को समझना फीचर के बाद जाके ही अपन को आगे बढ़ना है किसी और चीज में ठीक है जटमैया कीजे बिल्कुल बहुत बढ़िया अब देखो यहां पे फीचर क्या बोल रहा है आपको फीचर क्या बोल रहा है पिंग का डिवाइस आपको क्या करना है device को को पिंग करना है so enter an IP address तो यह भी बोल रहा है कि आप जो है न अगर आपको किसी डिवाइस को पिंग करना है तो आप IP address जालो तो यह साइट मेरे सिस्टम का यूज करते वे तो कि इंग्रिश वाला स्टार्ट होने वाला एक सिक्राइश मुझे एक रप्लाइब करने दो पस एक रूप जाओ कि यह अभी आएगा भी नहीं सर्च में तो यार कि रुगों में करें दो मैं आपको ठीक है ना अभी नहीं आयों कि सब्सक्राइबर एक भी नहीं उसके अंदर कि यह रहा है गाइस जिनको इंग्लिश में चाहिए वीडियो उनके लिए आप उनके लिए एक नया चैनल हमने क्रीट करा है मोस्ट प्रवाब्ली कल दिया प्रसों से इसके अंदर वीडियो जाना शुरू हो जाएंगी तो इस न्यू चैनल है कर व्लॉग इंग्लिश करी देता हूं मैं फूल चलाए था बहुत सार बच्चों नहीं नहा चैनल बना दो रिदियम नहीं से डिस्केशन हुआ चलो एक चैनल लेकर आएं हम लोग एकर ब्लॉक इंग्लिश उसके उपर रिकॉड़ेट वीडियो आएंगे अभी फिलाल तो ठीके नहीं इंग्लिश करेंगे वहीं इंग्लिश में डालेंगे हम लोग कुछ नहीं भी होगी इसके अंदर ठीक है ना तो कोई दिक्क्त वाली बात न चाहिए एक सब्क्राइबर अभी 60 लो 59 लोग 59 लोग सब्क्राइब करने चाहिए अभी अभी जस्ट तीन लोग वेरी गुड आइस फास्ट फास्ट शस्क्राइब अनिमेश थैंक यू सो मच अनिमेश अभी सब्सक्राइब और अब यहां पर्टिकुलर वह नहीं एक्टिव नहीं अई और यह अलड़ी श्क्राइब शाबास थेंकिस सो मच निटेश दन थैंक्स सो मच थे इस वाले मेर राइडिंग रिदी मैं ही पढ़ाएंगी यह बिल्कुल दिन भी रहेंगी और मैं भी पढ़ाऊंगा और यह अलड़ी तैंकिसो मच रोहन भाई मन थेंकिसो मच एलेस जी थैंक यू सो मच ब्रदर डन साइबर फाइफ थैंक यू सो मच फॉर्स्ट सब्सक्राइब रोईत ब्रो कूल कूल मेंबर्शिप के अंदर हम लोग काफी सारी वीडियो लेकर आ रहे हैं जो काफी helpful रहेंगी आपको जो आपको फॉर्सैक्ति हैंड इस कोब और देंसे को बना रहें तो फोश्र॑न्च या है आप मुझे इस्टाग्राम मेसेज कर देना प्लाई रूकी श्ठाकूर थैंकि सो में ब्रधर 30 हो गए आए सब्सक्राइब भाकर अभिशेक थैंक्स तैंक्स थैंक्स सम्मेक सयक और इमिजिबल ओपी सर्जी डन राजो वेरी गुड है पिछट पुजा भाई प्रम सिवान विहार ओ शावाद भाई तैंकिसो में भाई आपको भी मैंने सब्सक्राइब कर दिया अभी नव जा थैंकिसो मुच भाई 60 लोग है और अभी सिर्थ 30 सब्सक्राइब है यहां कर रहे हो और भी डालों चैट बॉक्स में जिन जिन को सबको मौका मिलेगा भाई अदर आपको नहीं मौका मिलेगा मौका हमें मिलेगा आपके साथ में काम करने का मौका हम लोग को चाहिए आप लोग के साथ में काम करने का डं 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 नरीद मुदी जी ने भी कर लिया बहुत बढ़ियां सोलो हैकर हो गया भाई साइवर मेल हो गया डं नेचर ने हो गया अभी या मैंने इस्टार मेसेज किया है तीन दिन पहले ठीके भाई अभी अभी इसको आप लाई से डिसक्रस कर लेंगा पर एवा कॉल ने लूगा आपके साथ बेटर रहेगा थर्टीवन सस्क्राइब्स वेरी गुड भाई 59 लो अच्छा एक्स्परिमेंट कर रहा हूं उसका लिंक देता हूं मैं देता हूं मैं आपको डेमो.testify.net ये भाई ये साइड कर लिंक डाल रहा हूं जिसमें मैं टेस्ट करता हूं भाई मेरा नाम नहीं लिया नॉटी गेमर्स ही नॉटी गेमर्स अब अपने रियल नांस आया अगर तो मज़ा आएगा तो डारेक्टी वन टून में कर पाऊंगा आपको मॉहम्मद सरफरास थैंकि सो मच कर दिया आपने सुरेंद्र भाई ने कर दिया उसके लाब और कौन इंस्टा की आइडी वाई डूप के मर्जा तुम्हें इंस्टाग्राम की आइडी नहीं पता हमारी चा कर रहा हो सेशन के अंदर माई निकल जाओ कर रहा हूं यह ट्विटर का वाई ट्विटर पे भी आग लगा रखी है पनने लिंग्डिन क्या अपन सप्पे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं ताकि बच्चों को सबको प्लेस्मेंट दे सके हैं यहीं सभी ड़न इट वाज हार्ट ट्रांस्टेट हिंदी आई नो सम इंग्लिश एस प्रसिदेंट आफ रश्य हां विल बी एक्साइट पर यह वीडियो थैंकि सो मच प्रसिदेंट भाइज अगर डन प्रेटिकल कर रहो एक्से लेकर रहों आज सेशन में लेकर नहीं आया भाई इसके लिए ठीक है ना भाई एक्सेस का अल्यडी वीडियो बना हुआ है जिसने नहीं देखा जाके चेक कर लो दूसरा हमारा चैनल ठीक है भाई कर देना भाई सारसार जितने भी लोग है वो कर देना प्लीज है ना और आगे शेयर कर देना सबस्क्राइबर होते ही हम लों हैकर व्लॉग लाइप की ओपर वीडियो जालना शुरू करते हैं ठीक है ना थैंकी सो मज़ आपकी इडन बग बाउंटी की वीडियो कैसे देखो बाई इडन इडन उसके लिए आपको आपको है ना हमारी इसी चैनल के ओपर एना मेंबर्शिप नहीं पढ़ेगी अब यह वह बनाओं गया जिसके अंदर बहुत सारे लिंक्स आजाते हैं वह बनाओं गया राज बाई ने सब्सक्राइब कर दिया थैंक इस सो मसलमान भाई सब्सक्राइब करता है अपने सेशन के अंदर ठीक है ना होगी बाई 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 बिल्कुल साइन हो भाई बिल्कुल एडवांस वीडियो लेकर आँगा मैं बाई पास किसे करें और इसके फिल्टर्स को इस पर लेकर आएंगे अपन ठीक है सर इसमें क्या पूरा अलग करता है अपने सेशन के अंदर ठीक है ना होगी बहुत सारी बात्चीत छोगया कॉस्ट याम सिरीज आने वाली है वासी के बंढाओ का अज में बनाओंगा मैं तो आजएगी वो तो यहरे वाने वाली इंदर यह चक्लिस्ट मिल जाएग और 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 सारी वीडियों ब् theo प्रोक्त सुव और वाफ कि इसके अंदर देना साइब लेना चाहें से अंदर आपकी शाप कर रहा है कितनी दिनों में आएगा पर हां यह वास का चेक लिस्ट है वह हमने बनाना शुरू कर रहे है हां सर रोबूट फिल्म हिंदी में है कि हां भाई हिंदी में है ना चलो ठीक अटाट आज़ा है वन प्रेक्टिकल की उपर तो अब क्या है कि बेसिकली अब कमांड चीज़ा है और एंटर आईपयडरस तो यह हम से क्या बोल रहा है कि तुम्हें जो आईपडरस ना तुम आईपडरस चालो और हम करेंगे कड़रिया पहँने को डहंच से समझों कि वेबसाइट क्या रही है कि आपको जो भी आईपी को पिंग करना आप मुझे आईपडरस दो और हम इसको पिंग करेंगे तो यहां पर एक वर्ड है मैंने बहुत जोड दिया है हम किस पर मैंने जोड दिया है कि आपको जिस साइट को जिस आईप एडरेस को आपको पिंग करना है तो इसको चेक करके रेस्पॉंस देगें आपको ठीक है ना अगर आप इस सभी ही कमांड यूज करना पड़ेगा वो कहीना के कमांड पे चलेगा तो अगर मैं मैं डालता हूँ आरेटी 192.168.1.1 तो यह पिंग नहीं करेगा ना उसके लिए उसको सर्वर पर डालना पड़ेगा पिंग और फिर क्या करना पड़ेगा जो भी माई पेटे जरह वो यहां से प्लाय करना पड़ेगा तो 192.168.1.1 जब इस टाइप का कोई फॉर्मेट होगा जहां पर खेंकि सो मस संदीब एनरजी भाई ठीके ना अब अगर मालो इस टाइप का कोई उसने कमिटमेंट कर रखा है इस टाइप की क्वेरी उसने डवलप करी है जहां पर पिंग बाइडिफॉल्ट डलावा है और अगर आप डिफाइंड ना करो तो ठीक है तो देखते हैं यहां पर क्या करते हैं अपर यहां पर डालते हैं आईप्टेस 192.168.220.120 इसका चेक करते हैं इसका आईप्टेस चेक कर रहते हैं एक बार अपनी मशीन को पिंग करवाना चाहरा है यह आईएफ कॉन्फिक विं 38 अपने सिस्टम को पिंग कराना चाहरा है सब्मिट करता है एक दो तीन और देखो यह आ गया सवज मारा आप क्या रहा है रिप्लाइ फ्रॉम क्या हो गया कि रिप्लाइ फ्रॉम 192.168.220.138 बाइट कितने 32 बाइट है और टाइम है लेस दन वन मिली सेकेंड टीटल वेल cmd मैंने टाइप करा एक सिकेंड रुक जाओ बहुत इंपोर्डेन कॉंसर्ट समझा रहा हूं पहले कॉंसर्ट समझेंगा फिर प्रेट्टिकल दिखेंगे कि आपको पता होना चाहिए अप्लिकेशन में यह फीचर रहेगा तो मैं यह बग निगा सकता हूं तो जैसे मानलो जो आपके सामने दिख रहा है यह कमांड प्रॉंप्ट के अंदर यही आउट्पुट भाई ने यहां प्रिंट कर दिया आपके सामने सो मतलब कि यह feature जो है न ठीक है न यह feature जो है यह basically define कर रहा है मतलब यह feature जो है web application का यह directly system के command line से interact कर रहा है हमारे command run कर रहा है और उसके बाद वहाँ से response ला कि इधर में को display कर रहा है ठीक है अब अगर आपको यह समझ में आ गया है तो जैसे यह command line से interact कर पा रहा है तो तपनसर ऐसा भी कर सकते ना अपने IP address जाल रहे है ठीक है ना तो क्या यहां पर हम लोग IP address के अलावा कोई और Windows के command चलाएंगे तो क्या चलेगा तो यह question सोचने वाला है कि अगर मालो हमने तो कि हमारा browser हमारा जो वेब साइट है वो directly server के OS से मैंना server के command line से interact कर पा रहा है तो इस condition में अगर हम input field से ही कोई system के commands डालते हैं तो वहां पर क्या चलेंगे यह इसको अपन चेक करते हैं एक बार ठीक है तो यहां पर अपन को लगाना है pipe pipe का में होता है और यहां पर pipe का मतलब होता है और ठीक है ना और फिर अपन यहां पर करते हैं dir अब मुझे cyber5 ने बोला है कि अपन सर लस टाइप करो पर बतादू मैं यहां पर लस पर को रिजल्ट नहीं मिलता अब क्यों अपने लस पर रिजल्ट नहीं मिलता क्योंकि पहली बात तो सामने वाली विंडोस मशीन थीक है ना तो यह विंडोस मशीन है यह फीचर तो बता रहा है कि डीडवल विंडोस अपनी सिस्टम पर चल रहा है बिल्कुल वेरी वोट अमनोमशी है भाई बहुत साही बताया आपने ठीक है ना तो अब क्या है कि जब अपनने पाइप लगा के स्पेस अब यहां पर उस विंडोस की डिरेक्ट्री पूरी इनुमरीड कर रहे है इवन उस स्टम पर अभी कितने वाला जो भी जिस भी आप एरिये में हो अभी उस तर्मिनल के जिस भी सेक्शन में हो वहां पर कौन कौन सी डिरेक्ट्री उनके पाथ चाहे वह पूरे आपने इंडेक्स.php एक फाइल दिख रही है आपको यहां पर ठीक है ना हेल्प दे रखा यहां पर कुछ नहीं यहां पर सर आपने आयटी से पढ़ाई किये बिटा मैं आयटी को पढ़ाता हूं मैं आयटी कानपुर और आयटी रुड़की के लिए मैं ऑफिशल ट्रेनल ठीक है और उसी कमनी की टेस्टिंग कर रहे है तो वहां पर ओस जो आप स्टैंडर होता है जो और वहां पर इंफोमिशन निकाल के दे रहा है उस टाइप की हमें हर इक परामिटर चेक करना हो जैसे मानलों की विंडोस के अंदर आपका एग्जांपल दे रहा हूं मैं आपको विं वो प्रट्टी लग दिखाएंगे हम लोग साइबर जो हमारी जो अभी लेटेस्ट वाली हमारी हम लोग मेंबर्श्प लांच कर रहे हूं उसके अंदर ठीक है अब दो समझ में आगे आपको यहां पे तो यहां पने डाला और डिया अब देखो यहां पर कुछ नहीं हुआ जंड बेट जती किसे काम चलेगा कोई जंड वाली बात नहीं है अब चेक करो डिया यह मार के सब्मिट डिया आइस सब्सक्राइब देखेंगे अपन यहां पर तो यहां पर रोईद भाई के नाम से फोल्डर आप्टेमेटिकली बनीगा है सब्सक्राइब υτरे को मतलब यहां से जहां से मैं कोई भी जिसल्डर करेगा तो किस अब यहाँ होता है कि कमान कमान इंजिक्षं लाइस करो पर यहोड़ी ऑपि ठीक है ना उसके लिए टाइम लएगेगा आपको एक नमर भाईया किष्णा थैंकी सो मच अरे एंड्रोइड है कि इंपर कुछ भी सीरीज नहीं बन सकती भाई बहुत पिद्दा सा एंड्रोइड है कि एक वीडियो बना रखिए वीडियो में आके चेक कर लेना भाई ठीक है ठीक है विल्गुल विल्गुल प्रकर आँगा तो ठीक है समझ में आगे आपको इस इस कॉल्ड कमांड इंजेक्शन जहां पर एप्लिकेशन के थ्रू आप ओएस के कमांड डालोगे और वो रन करते हैं आपके सर्वर पर वहां से आप इंफोर्मेशन पैच कर पार हो से आउटबूट आगर आपने यस्टी मिल कोड दाला डाँट कमस ड Gesch Theatre Kingdom निजेक्शन अगर आपनेर वेस कमंड चालेगा तो यह यह बिल्कूव बिल्कुल अगर वो विंडोस में जो भी कमांड सपोर्ट करते हैं वो सारे कमांड चलेंगे इसके अंदर बेस्ट बात इसकी यह होती है और अगर लिनिक्स के है तो फिर तो बात ही अलग है फिर तो आप कुछ करते हैं उनको जब वो रियल टाइम में आते हैं तो वह चीज है ना तो दिमाग घूम जाता है उनको चले का रहा है इसके अंदर है तो मतलब CTF करने का आद मैं बच्चे को होता हूं कि पहले आप है ना कुछ तो वह रियल साइड प्रॉसिबल नहीं हो पाता तो इसलिए मैं रिकमेंड करता हूं कि CTF तो करो पर CTF सिर्फ इना कॉंसर्ट बिल्डिंग के लिए करो और बागी फिर लाइट पे करो भाई मैं राजस्तान के देखोटा के अधार जब आप वन्नेबिटी वन्नेबल वेबसाइट विजिट करते हो तब आप क्या वीपें से दो नहीं मैं कुछ ही यूज नहीं करता भाई अपन सलंग लगा दें अटक डारेटली सीटिएव इव जस्ट अपॉंड एंड बग हंटिंग इस बिल्कुल सही बोला प्रकर बिल्कुल सही बोला अपने ठीक है सवाज में आगे आपको तो भाई यह तीन चार वन्नेबिटी जो आज मैं बताने वाला था आपको ओवास आप 10 की और यह काफी अच्छी वन्नेबिटीज है ठीक है ना इंजेक्शन जो है थर्ड लेवल पर आ रहा है भाई ए थ्री ए थ्री रैंक दिया इसको वास ने दोजार रिकिस के अंदर तो बहुत अच्छे लेवल पर बलने पर ठीक है ना अब जो नेक्स सेशन होने वाल राइक कर रहे होंगे आपको से काफी कुछ सीन मिल रहा होगा इसलिए मैं आपको सारे एंगल से पढ़ाता हूं मैं कि ताकि ना ठीकल हो नितिश बताने के लिए भाई ठीक है अब इसमें वह सब चीज में आ जाए आपको अगर आपको किसी भी वक को रिपोर्ट करना है ठ ठीक है ना जिसके अंदर कुछ टेबल बना सकते हैं आप डारेटली ऐसे जहां तो उसका टाइटल हो जाएगा जो भी टाइटल है आपका डाल दो आप एसकुल इंजेक्शन जो भी है आपका ठीक है उसके बाद टाइटल की जस्क नीचे फिर आप डाल दो उसका डिस्क्र टाइटल को अठागे आप यहां डाल दो इसकुल इंजेक्शन ठीक है यह रिपोर्ट को दाना ब्रानव दाराओं मैं भाई डिस्क्रिप्शन आ गया आपका उसके वाला फिर आपका यहां पर आगया अफेक्टेड आइटम अफेक्टेड परामिटर सॉरी ठीक है अब इस अब सब्सक्रिट अफेक्टेड परामिटर और यह हो गया हमारा कि सेवरेटी और यहां पर आपका आजाएगा विवान यह चीज़ ना रिद्धी में लेकर आने वाली यह बहुत जल्दी आएगा सोर्स कोड रिव्यू के उपर एक पुरा डिटेल वीडियो मतलब डिटेल स्रीज आने वाली है वास टॉप टैन होता है इसके अंदर अपने सोर्स कोड रिव्यू के अंदर भी तो वह हम इस वाले में आएगा आएगा तो ना भी साइबर मानिया में आएगा ठीक है ना अब देखो यहांपर बनमरा थे अफ्रक्टेड प्राइमिटर आगया आपका सेवरिटी आगया इसके लागा फिर आपका यहां प्रा सकता है कि इंपक्ट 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 कर दो इंपक्ट और जाज डिफाइन करना ताकि एना थोड़ा से एक मैनेज्मेंट लेवल को लगे कि भाई यह बग जो है ना हमारी हलक फिराप कर सकता है तो इंपक्ट आपको बहुत चाहिए रिखना होते हैं गूगल पे सरेच मार्के डा काउंटी है करने वाले और चोटी मुटी चीजों में कोई पकड़ने वाला भी नहीं है आपको सब खुला रदा इसलिए ना इंपक्ट हो गया यह और रिकमेंडेशन रिकमेंडेशन हो गया आपका ठीक है न यह आ गया आपका उसके अलावा देखो नीचे और मैं अड़ कर देता हूं यह सब डालना जरूरी है भाई रिकमेंडेशन हो गया उसके बाद फिर यहां पर आप अड़ कर दो सॉफ्ट्वेर यूजड और फिर यहां पर डाल दो रेफ्रेंस लिंक ठीक है है फिर यहां डालोग पी यूसी बस और नीचे स्टैप वान स्टैप टी स्टैप डाल दो स्टैप वान किसे करा अपन ने कहां पर गाया अपन कौन सा यूरल में लॉगिन करा क्या पैरामिटर था कौन सा पे लोड था सब चीज़ आपको डिफाइन करने ही पड़ती है ठीक है ना और फिर यहां पर एक कॉलम और बना लो आप पॉलिडिव आउटकम कंक्लूजन मरा लो ऐसे हैं कि आप रेमेडियेशन अर्य हां स्वरी रेमेडियेशन था मैं भूल गया अक्ट रेमेडियेशन डालना है ठीक है ना इंपाट रेमेडियेशन वर्ण ठीक है तो थैंक्यू डीपी 007 ने लोग जॉइन कर रहे हैं ठीक है तो इस टाइप का पूरा एक बन जागा तो थोड़ा सा आपको हेल्प मिल जाए ठीक है तो यह पूरा था मेरे साब से आपके आपको आज का वाला वीडियो क को नए चैनल के उपर नड़ा सपोर्ट करिए गाइस ठीक है ना क्योंकि काफी सारे स्टूडेंस में बोला है कि ना काफी लोग का तो नो आया था था अपन सर्वाद के ना हिंदी में रहे तो यह चैनल हमेशा जिंदकी पर ही हिंदी में रहेगा टेंशा बदो लुग होते हैं दे अलसो वां टो वां टो गेट इस करने व नॉलेज यह बहुत बहुत तो उसलिए बनाते हैं रदी से बात करी तो आपने इंग्लिश चैनल और यहां पर सबके लिए सबके लिए सबके लिए जिसके पढ़ना इधरा कर आप पढ़ लो जिसको लाइब स्ट्रीम करना वहां जाए कर लो तो ऐसा कुछ अपने सेक्शन बना लिए हैं और ध्यान देखिए ना ऐसा बहुत सारे चैनल से मैंने देखा है बहुत सा लोग करते हैं कि ना पुराने चैनल को भूल के नई चैनल पर काम बढ़ना शूब कर दे अब जो पहले जोइन कर रहा है वह डेफिनेटली वह प्रायरिटी हमेशा रहेगी और अभी तो आपने देखा हुआ कि इसके अब पर हम लोग डेली के साफ से एक वीडियो डाली रहे है शनीवा संदे चुटी करके बाकि तो अर दिन आए वीडियो आएगी सरी आपके लि अनुमस नहीं रह सकते हैं क्योंकि यह न अभी काफी सारी चीजे ऐसी आ गई है आपके देखा हो गया बहुत सारी चीजे जो है मतलब वाले बंदों को पकड़ लिया बहुत सा लोग पकड़ ले थे वह आपको क्या लगता है कि वह लोग लोग वह करने जाने कि कितना तक् कुछ नहीं है बहुत सा लोग बोलते अनॉनमा से रह सकते तो यह करो हर वक्त तौर नहीं कर सकता आपका इंट्रेट स्क्रीड भी खाएगा आपकी परसिंग पावर भी खाएगी बहुत सा चीज होती है वह था यह आप यूज आप यूज कर लो अगर आप कभी करना यह व ब्राउजर से करेक्ट होता है यह ब्राउजर से जब ब्राउजिंग कर रहे तो यह यूज कर लोग बढ़िया मानता हूं वह कभी करना तो रहना है वी आर वाइट हैकर आप ब्लाक बॉक्स ब्लाक बॉक्स थ्री कब आएगा वेलकौल नितेश जल्दियार मैं वह सारा सब आप करने के बाद हैं सबक हां बहुत सारा ना बहुत अच्छे कंटेंट लेकर आते हम लोग आप लिए इसा कुछ नहीं की बेकार कंटेंट के लिए और तो अपने स्क्राइब लगता काम कर आप शब मैंने इसक्रीट किया है कंपनी में रिपोर्ट किया है चार दिन प तो कब आप क्या करें कोई दिक्कत नहीं वेट कर सकते हैं आप ज्यान दें भग हंटिंग के लिए आप यह मैं सोचो कि यार मुझे सब्सक्राइब करता है उसका इमान को तो आपको देगा नहीं हुआ तो फिर नहीं देगा कुछ भी इसलिए खसर कल पांच आर तुम्हारा वीडियो देखा है मैं बहुत कुछ सीख रहा हूं बहुत बढ़िया संदीब भाई बहुत अच्छा लगा है कि अपने काफी को सीख हैं अभी काफी कुछ आना बजा भी तो सिर्फ मान लोग कि आप दो पांच परसेंट भी निकलानी होगा हमारे अंदर से काफी कुछ चीजे हैं जो आनी बची हुई है और गाइस वदू में आपको के ना नेक्स्ट येर से जनवरी फरवरी से हम लोग हैकर्स मीट जो होती अगर बग का रिवर्ड ना दे तो एक्सप्लाइड कर लो हां साही वहला थेकर ना तो नलकॉन में जो भी होता है इंडिया के अंदर कोई मीट होगा तो डेफिनेटली मैं और रिदी दोनों को दिनों वहां विजिट करेंगे और वहां प्रॉपर ब्लॉक शूट करेंगे और आपको उस लेवल पर कंटेंट भी आखे देंगे तो इसी काफी सारी चीज़े ना वो लाइन अप में हैं नेक्स्ट यर के साथ से और इसी यर में भी काफी कुछ चीज़े हम लोग कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप हैकर व्लॉग से जड़े हो तो आप हो ना हर दिन क तो आप कि यॉस्स नगोच अचेक नया पाओगे हैकर लॉग के अंदर वह भली हैकर लॉग हो हैकर व्लॉग लॉग लाई वह कर लॉग्डियों देखता हूँ बहुत सारे नॉलेज बिल्कुल थैंकि सो मज़ भाई मतलब हम ट्राइब करते हैं अगर हमारा एक ही टॉपिक अगर आप अलग अलग वीडियो में तो आप उसको देखो आप एक ही टॉपिक को जब अलग अलग देखोगे आप तो हर टॉपिक को हम लोग परफिशनल नेट्वोग हम लोग क्रेट कर रहे हैं अगर आपने नहीं फॉलोव कर दो जाए जाकर फॉन या कर आवालें जैसे इंस्टाग्राम हो गया कि यह मारे इस्टाग्राम का लिंक दे रहा हूं मैं आपको कहां चला गया कि यह लगता है मेरा इस परीपा एक चोटा पर कंप्पूटर एक तरीके से यह एकर व्लोग हमारा इंस्टाग्राम हो गया ट्विटर हो गया ठीक है ना इवन प्रोफेशनल नेट्वर्क के लिए हमने लिंग्डिन स्टू कर दिया बहुत कम लोगों के लिंडिन नेट्वर्क है भाई मतलब मैं यह देख रहा हूं कि भाई जो लोग हाकिंग की लोग अप्रोफेशनल नेट्वर्क लिंडिन तो यूज करना चाहिए आप इंस्टाग्राम फॉलो मत करो चलेगा आप लिंडिन पर जरूर करना चाहिए पर चाहिए अब आपको लिंडिन से मिलने वाला है मुझे मेरी लाइफ पहला काम लिंडिन से बिलाता तो मैं हमेशा रिकमेंड करता है अपने स्टुड़न को पढ़ाना एक अलग बात होती है और गाइड करना अलग बात होती है पढ़ातों रहे ही सरीने वह नालेज रेक कंपनी बहुत सारी कंपनी जुड़ी होगी है और बहुत सारी स्टुडेंट्स है जो में सी के अंदर प्लेज्ड है उन सब का भी है तर इतनी रात में लाइफ क्यों आते हो थोड़ा जल्दी आओ दिन की अंदर में फ्री बिल्कुल नहीं रहता सुबेस मैं लेट उड़त जल्दी जाती है यारा गवज़े गरीब एक दिन मैं जाता हूँ अफ़स जल्दी ना तो फिर एकवजे ओफेस जाते हैं एक से लेकर पांच-शे साध बज़े तक 6-6 बज़े तक हम लोग वहाँ पे हम पे ऑफिस में काम करते है एं लिग किया ना साध साध सेवन सभी प्रमीला बिल्कुल इससे पहले भी आपने पूछा है प्रमीला इस सेशन के अंदर आके है ना मुझे जितनी स्क्राइबर्स जो मुझसे जुड़ रहे हैं जो जो बीसिकली जो मुझसे लाई सेशन में चैट करते ना उन सब को मैं परस्नली वन तो जानता हूं उनके नाम से पर हम लोग फूर्थ वीडियो आने वाले इन सेक्यों डिजाइन पर लोग नेक्स टॉपिक लेने वाले वाले विदिन अमीन टाइम अगर आपको कोई लगता है कि यह नहीं टॉपिक भी बना दो तो वीडियो को एंड होने के बाद ना कमेंट में डाल देना बसाओ तब सब्सक्राइब करें तो आपको अगर आप इन सब पर काम करना शुरू करो आप इन सब पर काम करना शुरू करो रजबरी पाई पर करो या फिर वार्लेस जैमर्स का यूज करो तो वो चीज़े अभी न जहां बिलकुल मुझे जानते हैं आप बड़े बड़े लंबे होते हैं इस्टाग्राम पर इतने बड़े बड़े मेरा जो रीडर होते हैं वो मुझे समझाई नहीं पाता है तो बहुत बड़े को पूछें तो जो बड़े कोश्टन चोटे मोटे के तो टेक्निकल कॉश्टन के आँसा देदूंगा मैं तो डिसकस करना होता आप इधर भी इसकस तो डिसकस सर्थ नेट सब्सक्राइब लेकर आओगे क्या नेट सब्सक्राइब यार मर गया अब है सब्सक्राइब आप और दोस्ते दोस्ते अचे दोस्ते अच्छे दोस्ते लास्ट में आपने जो नेट्वर्क पिंग कर रहा था और वहां पर जो कोम चे एंसक वी बनाया था हां ब्लुक्वल बनाया था क्या पूछन पूचना चाहरे हbon मिस्टर रोट का टाइमिंग अभी आज का था Piece आँड वह कन गने चाह्पस्ते ही सब्सक्राइब तो जिसनी मतलब एक रहा बहूं पर दो एक करिया डाउट के उपर वीडियो बना दो एक तो करिया डाउट के उपर पूछ लिया अगरों आपको यह पे क्लियर कर दूंगा ठीक है सब करता है सब बढurst구요 पढ़ा रहीं दो सब पढ़ाते हैं तो सब पढ़ाते सब बढ़िया हैं सब कोई नहीं कोई गलत नहीं पढ़ा रहा है आपको इंटरेट पर जहां से मिल रहा है मैं तो बोलता हूं जिस भी चैनल से मिले आपको इंफोर्मेशन लो पर अल्टीवेटी सीखो तो मैं परमीड़ा आपको मैंने अल्रेडी हमारे हैकर लाइव चैनल के उपर बिगनर टू एडवांस लेवल की वीडियो है आप जाके चेक करो हैकर व्लाइव लाइव को ना तो यू विल लव इट कि वहाई अच्छा कंटेंट डाल रखा पन अरे यहीं पर था स्वारी जा बने नहीं रहो ना कोई मतलब नहीं ना एक दिन आये फिर वापिस एक दिन आये आप कंटीनू सेशन अटेंट करोगे तो बिगनर से लाइव मैंने स्टार्टिंगी जीरो से स्टार्ट कर रहा है बच्चों को और फिर अब जाके काफी बच्चे आ गए जो बच्चे अगंट कर पा रहे हैं और टैक करतें इंस्टाग्राम मुझे मज़ा आता है भाई करो पर कंटीनू बने रहो कोडवित हरी कोडिंग के लिए हाँ बिल्कुल कोडिंग के लिए होगा सर्डविड बंबल की साइड डोस मारी थी खुद के टू से क्या वाद है राजू तो हमारा कॉस्चन का चला गया भाई ब्लाइंड एसक्वेल क्या स्लीप क्वेरी से भी होता है क्या भाई अब यह जो स्क्वेल की जो कटेग्रीज है ना यह बहुत सारी कटेग्रीज होती है इवन आप भी खुद ना ढूंड नहीं पाऊगे कि भाई कौन सा पीलोड लगा प सी कोड विध हरी से ही सीखी वहरी बहुत चीवाद है मनतर बहुत चीवाद है जहां पर आप नेट्वोकिंग किये और डारेक्टरी बनाए क्या हम उस डी डेवली विंडोस अब साइट पर कोई टूल रन कर सकते हैं जैसे रडॉक हाँ बिलकुल जहां पर आपने कमांड ज से मैंटर लॉट थैंकी सो मच अभी ना भाई सर मैंने कोड विध हरी को एक साल से पढ़ रहा हूं वह बहुत अच्छा बढ़ाते हैं बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया आल्वेस एंटर इन्यों क्लास विदाउट द्रिंकिंग और फूडिंग बहुत बढ़िया बाद यार हैकिंग में सलमान भाई सलमान भाई का सब्सक्राइब कर दिया होगा तो इंस्टाग्राम पर आके मुझे एक बार आप अपना नंबर डाल दो तो मैं आपको कंटाट करवा दोगा कोई भी स्टूड़ता नहीं यार ऐसा तो नहीं कोई भी पर जाके मुझे आप इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर दो एकर ब्लॉग ऑफिशल मैं आपका रिप्लाइ करता हूं भी हैं टूड़ती ठीक है ना और नाम डाल दे ना पीस की नाम क्या है और यह यूज यूजर इन पी 007 अपका रियल नेम क्या है और चैट बोक्स में ड अरूंड टेन किलास में था हूं जब मैं तब मैंने स्टाट कराता हूं सब्सक्राइब करता हूं तो अगे क्वाइब करते हैं को एक स्प्लोइड करता हूँ तो था टॉ आपको परएप करना पड़ेगा किस टाइप का आना मतलब प्लस किस टाइब ओ कनेक्शन आपको मिल रहा है ठीक है ना उसके चेक करें भी ना आपको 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 नहीं हो पाओगे ठीक है ना प्लस आपको दिखना पड़े है कि भाई जो एक्स्प्लाइड आप यूज कर रहे हो क्या वह उस वर्जन से कंपेटेबल है या नहीं कई करता है और कई बार आपका वह उसनों ने पैच कर दिया होगा वह पैचे सब्सक्राइबल होते हैं उसके उड़ाले तो फिर उस कंडिशन में काम नहीं करेगा कि अधिया सर मैंने तो माइनिंग भी कर सकते हैं अगर कमाड इंजेक्शन वलने विडियो ते हां बिलकुल माइनिंग कर सकते हैं बहुत सारी वलने विडियो होती है इसके अंदर अब एक बजने वाला है सुबह चट घाट भी जाना है क्या वाद है ओम नहीं अश्री सबस्क्रान है मैं देस्ट है ऋब तो में करता हो है कि कम्पनी बार काम के डाता है जरन के था हो हूँ सब्सक्राइब और यह थी स्टाइब करते हैं जो ब्रॉडक्षन से अप्र्डक्षन में जो भी साइट है सरी जो टेस्टिंग और ने विट विद यू वन दे एंड यू विल फिल प्रॉड ऑफ में तैंकि सो मुझ सल्मान डेसे नेट इट इच और एवरी स्टुडेंट सब्सक्राइब करते हैं आपके वैल्यूबल जो कमेंट्स होंगे उसका मैं वेट करूंगा वीडियो के एंड होने के बाद आप साइट आप वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर डाल सकते हैं अपने रिजूस की आजशी क्लास आपको कैसी लगी है कितना नॉलेज अब आ टाइम लगता है इतना जल्दी इजी नहीं है इसका जीमेल अकाउंट हैक हो सकता है क्या अभी जीमेल एमेल कुछ मत पूछो ठीक है ना चलो ठीक है ओके मिलते फिर कल कोड़नाइट ठीक है बबाए